नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब खुश हैं, स्वस्थ हैं। और जी दोपहर का टाइम हो रहा है और आज दोपहर का खाना बन रहा है चूल्हे पे और खाने में बन रहे हैं कढ़ी चावल। और देखो ठंड तो हो ही रही है, पर जैसे वो हमने वो क्रीम रखी थी तो लस्सी हुई थी। वैसे मन तो मेरा भी कर रहा था, पर ये है था कि कभी पापा जी ना खाएँ और सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है। फिर मम्मी खुद से ही कहने लगी, कढ़ी वैसे लगती तो है सबको अच्छी, मुझे भी अच्छी लगती है, पर ये है था कि सर्दी हो रही, कभी नुकसान ना दे और आरू की भी तबीयत सी ऐसी हो रही। तो फिर मम्मी कहने लगी, तो मम्मी को तो <laughs> मम्मी कह रही थी मुझे तो बहुत ही अच्छी लगती है कढ़ी। और बस मम्मी ने सुबह ही तैयार कर दिया था। वैसे तो लहसुन प्याज छील दिए थे और आलू आलू काट दिए थे। तो बोल रही थी कब मतलब तभी कि अभी बना देंगे, मैं कवारी सी बना लेंगे। तो बारह बजे करीब मम्मी ने ही लगाया है तड़का और <laughs> सामान वामान सारा ला के रख दिया था मैंने। और ठंड इतनी हो रही है तो बस मम्मी तो आज चूल्हे को ही पकड़े बैठी है। तड़का लगा दिया, देखो कढ़ी भी बन गई और अब चावल बनने हैं तो मम्मी चूल्हे को <laughs> पकड़े बैठी है बस। और चावल वावल सारा मतलब ला के दे दिए हैं मैंने मम्मी को और पानी वानी है जो सब ला के दे दिया बस। और होता भी है ऐसा, जैसे हम एक तो रिजाई हुई, रिजाई में बैठ जाते हैं जब हम, मन नहीं करता बिल्कुल भी उठने का, ऐसा मन करता है कि खाना वाना सब हमें यहीं ला के दे दे कोई। और एक ऐसा चूल्हे का होता है, जब चूल्हे में आग थोड़ी सी भी जली होती है ना तो तब तक मन करता ही नहीं उठने का। तो बस मम्मी बैठी है आज चूल्हे को पकड़े और कढ़ी बन गई थी और मैंने कढ़ी रिता के रख दी है इधर। और अब बनने लग रहे हैं चावल और मैं कर रही हूँ कढ़ी को टेस्ट। और धूप निकालने का कोई नामो निशान नहीं है आज। और इधर मम्मी बोल रही थी हाथ पैर धो लेंगे और पापा जी के लिए हाथ पैर धोने के लिए पानी रख दिया है। और इधर देखो चावल भी हमारे बनी गए हैं और मैं ले आई हूँ पतीले में पानी करके। और देखो ठंड तो हो रखी होती है, पर क्या करें, जब खाने का मन होता है तो वैसे गरम गरम खाते हैं जब तो तब नुकसान नहीं देती। तो इसी वजह से हमने दोपहर को बनाई। वैसे तो वरना हम गर्मियों में हुआ या थोड़ा मौसम ठीक था तो सुबह ही बना लेते थे और फिर सुबह ही बना के काम भी ख़त्म हो जाता था चूल्हे वूल्हे का। तो जी चलो इधर मैंने चावल निचोड़ लिए हैं और मम्मी के लिए लेने गई हूँ मैं खाना। और इधर मम्मी आयु तो खैर अंदर बैठा है और आरू खेल ली है बाहर, उसको मैंने इधर ही खेलती रहती है। तो ऊपर जीने पे चढ़ के सीढ़ियों पे मैंने उसको आवाज़ लगाई है, मैं कहा आ जा इधर खाना खा ले, बोल रही थी वो भी, क्योंकि उसका खाना पीना ऐसा ही होता है। तो जी बस, और कढ़ी बड़ी टेस्टी बन रही है।
लस्सी थोड़ी सी खट्टी सी थी तो पानी ज़्यादा डाल दिया था। और उस टाइम पे मम्मी, जिस टाइम पे तड़का वड़का लगाया था मम्मी ने तो उस टाइम पे जैसे बच्चों की अभी ऑनलाइन क्लास चल रही है तो आयु की क्लास चल रही थी, इस वजह से मैं वीडियो शूट नहीं कर पाई। तो अभी देखो ये आ गई है आरू और ये बोल रही है कि मुझे भी खिलाओ। तो जी बस सबका हो गया था खाना वाना और ये है इधर गाय का पल मैंने जस्ट अभी अभी उठाया है, क्योंकि अभी घास करना है तो इस वजह से उठाया है क्योंकि और देखो पापा जी भी अभी आए हैं, लेट ही आते हैं पापा जी, कभी जल्दी भी आ जाते हैं, कभी अधिकतर लेट ही आते हैं, दो ढाई तो उनको बज ही जाते हैं। और जी ये आलू लिए थे, ढाई धड़ी लिए थे तो इनमें रेत रेत सा था थोड़ा, मैं क्या थोड़ी धूप सी लग जाएगी और फिर मैंने इनको यहाँ डाल दिया था। थोड़े बहुत इसमें टोकरी में थे आलू तो मैंने उनको निकाल के और फिर इनमें ये भरने लग रही हूँ, जो नीचे पड़े हैं ये। और देखो मिट्टी भी कितनी निकल गई, वैसे तो तसले में लाए थे भर के बाहर से और ऐसे ही डाल देते इसमें, फिर अंदर रेत रेत हो जाता तो इस वजह से मैंने यहीं पे डाल दिए थे। और ये आ गई है मेरी चुइया रानी मम्मा की हेल्प करने के लिए। और इधर देखो मम्मी घास डाल रही है और आजकल इनके नीचे ऐसे ही गंदा संदा सा हो रखा होता है। गाय के नीचे कभी होता है जब लगता है कि यहाँ थोड़ी बहुत धूप निकली है तो तब लगा देते हैं झाड़ू, वरना क्योंकि फिर बैठते हैं ये। और देखो बस अब मम्मी की हो गई है चलने की तैयारी, क्योंकि यहाँ पे पच्चीस तारीख को सत्संग है तो मम्मी मुजफ्फरनगर जा रही है, नाम चर्चा घर है, वहाँ पे सेवा है तो मम्मी चल दी है खा पी के। वैसे शाम का टाइम हो गया है अब ये पौने चार या चार के करीब बज रहे हैं और पापा जी जा रहे हैं इनको छोड़ने के लिए वहाँ पे। और बस मम्मी चली गई है और यहीं पे बैठे रहे थे, जैसे थोड़ी सी भी आँच होती है ना तो चूल्हे के आगे ही बैठे रहते हैं। तो बस और कुछ ये मतलब गर्म सी थी राख, इस वजह से निकाल ली थी मैंने। और खाना खाते हुए तो हमें बज ही गए थे, देखो बारह बजे के करीब हमने कढ़ी में तड़का लगाया था और आधे एक पौन घंटा तो कढ़ी पकती है तो टाइम भी काफ़ी हो गया था। और पापा जी हाथ पैर धो के यहीं पे बैठ गए थे खाना खाने के लिए। और जी बस, और पापा जब जी वैसे चावल नहीं खाते तो उनके लिए मैंने रोटी बनाई थी। और ये थोड़ा सा पानी बच गया है इसमें, पतीले में अक्सर बच ही जाता है जब पापा जी नहीं नहाते, क्योंकि हम ज़्यादा रख देते हैं। और उधर वो देखो आज घास रह गया है कम। और अब पापा जी जब मम्मी को छोड़ के आएँगे तो तभी काटेंगे घास तो। और ये इनको भूख लगी है, जब इनको मतलब नहीं मिलता ना एक सानी, अभी मम्मी दो एक तसले घेर के गई है घास, दो एक तसला ही पड़ा था।
तो बस पापा जी आते हैं तब घास की कटिंग वटिंग होती है। और इधर लगी हूँ मैं चूल्हा लीपने। और आज तो मौसम इतना गंदा हो रहा है, दिन पे दिन ऐसा लग रहा है जैसे ठंड बढ़ती जा रही है। वैसे कहते हैं कि पच्चीस जनवरी के बाद धूप निकलनी शुरू हो जाती है, पर लगता नहीं है क्योंकि ठंड इतनी ज़्यादा हो रही है, बहुत ज़्यादा हो रही है। और देखो अभी भी हल्का हल्का सा चूल्हा गर्म है, धुआं सा निकल रहा है। और जैसे बहुत गर्म गर्म होता है ना तो उसमें से जो खुशबू सी आती है, मुझे तो बड़ी अच्छी लगती है वो खुशबू, मिट्टी की खुशबू बहुत अच्छी लगती है, प्यारी सी। और ये जो हमारी इधर चूल्हा रखा है, इसका एक फ़ायदा ये है, जैसे राख वाख निकालते हैं तो यहीं से निकाल लो और यहीं डाल लो। और जी बस इधर पापा जी आ गए थे मम्मी को छोड़ के, और ये परेशान हो रहे हैं बहुत क्योंकि भूख लग रही है इनको। थोड़े से में क्या, एक तसले में इतना बड़ा पेट है, एक एक तसला डाला था मम्मी ने दोनों को, तो इनका क्या सहारा होने वाला था, जब से कूदे जा रहे थे दोनों। और इसको बांध रही हूँ मैं उधर, इसको उधर ही बांध देते हैं जब घास काटते हैं। और इधर इसके नीचे भी काफ़ी गंदा हो जाता है जब पूरा दिन यहीं बंधी रहती है। वैसे तो मैं इसको इधर इनके बीच में बांध देती हूँ, पर आज नहीं बांधी क्योंकि ये पत्ती वत्ती सी पड़ी थी तो आज बांधी नहीं। और देखो <laughs> पापा जी मेरे साफ़ करने से पहले ही यहाँ से ले आई हैं गोला उठा के। और ऐसे गंदे में भी नहीं काट सकते, जैसे हाथ से गोले उठाते हैं तो गोबर वोबर लग जाता है तो अच्छा भी नहीं लगता, तो इस वजह से इधर से सारा साफ़ कर दिया है मैंने इसकी बच्चिया की साइड से। और अब।